खुदाराम, पांडेय बेचन शर्मा उग्र। हमारे कस्बे के इनायत अली कल तक नौ मुस्लिम थे। उनका परिवार केवल सात वर्षों से खुदा के आगे घुटने टेक रहा था। इसके पहले उनके सिर पर भी चोटी होती थी, माथे पर तिलक था और घर में ठाकुर जी थे। हमारे समाज ने उनके निरपराध परिवार को जबरदस्ती मंदिर से ढकेल कर मस्जिद में भेज दिया। बात यूं थी, इनायत अली के बाप उल्फत अली जब हिंदू थे, देवनंदन प्रसाद थे, तब उनसे अनजाने में एक अपराध बन पड़ा था। एक दिन एक दुखिया गरीब युवती ने उनके घर आश्रय मांगा। पता ठिकाना पूछने पर उसने एक गांव का नाम ले लिया। कहा, मैं बिल्कुल अनाथ हूं, मेरे मालिक को गुजरे छह महीने से ऊपर हो गए। जब तक वो थे मुझे कोई फिक्र न थी। जमींदार की नौकरी से चार पैसे पैदा करके वो हमारी दुनिया चलाते थे। उनके वक्त गरीब होने पर भी मैं किसी की चाकरी नहीं करती थी। अब उनके बाद उसी गांव में पेट के लिए पर्दा छोड़ते मुझे शर्म मालूम होने लगी। इसलिए उस गांव को छोड़ मैंने शहर में नौकरी की तलाश की। मुझे और कुछ नहीं, चार रोटियां और चार गज कपड़े की जरूरत है। आपको भगवान ने चार पैसे दिए हैं, मेरी हालत पर रहम कीजिए। मुझे अपने घर के एक कोने में रहने और बाकी जिंदगी ईश्वर का नाम लेने में बिता देने दीजिए। आपका भला होगा। जात पूछने पर उसने अपने को अहिरिन बताया। देवनंदन प्रसाद जी सरल हृदय थे। स्त्री की हालत पर दया आ गई। उनकी स्त्री ने भी अहिरिन की मदद ही की। कहा, रख लो ना, चौका बर्तन किया करेगी, पानी भरेगी, दो रोटी खाएगी और पड़ी रहेगी। अहिरिन रख ली गई। दो महीनों तक वो घर का सारा काम काज संभालती रही। इसके बाद एक दिन एकाएक वज्रपात हुआ। न जाने कहां से ढूंढता ढूंढता एक आदमी देवनंदन जी के यहाँ आया और पूछने लगा, बाबूजी, आपने कोई नई मजदूरिन रखी है? क्यों भाई, तुम्हारे इस सवाल का क्या मतलब है? बाबूजी, दो महीनों से मेरी औरत लापता है। मैं उसी की तलाश में चारों ओर की खाक छान रहा हूं। जरा सी बात पर लड़कर भाग खड़ी हुई। औरत की जात अपने हठ के आगे मर्द की इज्जत को कुछ समझती ही नहीं। इसी समय हाथ में घड़ा और रस्सी लिए वो अहिरिन घर से बाहर निकली। उसे देखते ही वो पुरुष झपट कर उसके पास पहुंचा। अरे फिरोजी, ये क्या, किसके लिए पानी भरने जा रही है? इधर आओ जी। जरा कड़े होकर देवनंदन जी ने कहा, ये कैसा पागलपन है? तुम किसे फिरोजी कह रहे हो? वो हमारी मजदूरिन है, हमारे लिए पानी लेने जा रही है। उसका नाम फिरोजी नहीं रुक्मिनिया है। किसी गैर औरत का इस तरह अपमान करते तुम्हें शर्म नहीं आती? जोश में देवनंदन जी इतना कहते गए, मगर रुक्मिनिया के चेहरे पर नजर पड़ते ही उनके चेहरे पर हवाइयां उड़ने लगीं। उस पुरुष को देखते ही अहिरिन रुक्मनिया का मुंह काला पड़ गया। वो कठमारी की तरह जहां की तहां खड़ी रह गई। रुक्मिनिया को फिरोजी कहने वाले ने देवनंदन की ओर देखकर कहा, बाबूजी, आपने धोखा खाया। ये हिंदू नहीं मुसलमान है। रुक्मनिया नहीं मेरी भागी हुई बीबी फिरोजी है।
देवनंदन को काटो तो खून नहीं। शाम को घर के सरदारों के घूमने फिरने, मिलने जुलने के लिए निकल जाने के बाद मोहल्ले की बड़ी बूढ़ी औरतों और जवान लड़कियाँ अपने अपने दरवाजों पर बैठकर ज़ोर ज़ोर से देवनंदन और फिरोजी की चर्चा करने लगीं। बाबा रे बाबा! एक बूढ़ी ने राग अलापा, औरत का ऐसा दीदा, मर्द को छोड़कर दूसरे देश और दूसरे के घर चली आई। मुँह झौसी थी तो तुर्किन, बन गई अहिरिन। मुसलमान औरतों में लाज नहीं होती माँ। वो तो इस तरह अपने मालिक को छोड़कर दूसरों के यहाँ चली आई। मुझे तो घर के बाहर जाने में भी डर मालूम होता है। निगोड़ी और क्या थी, पतुरिया थी पतुरिया। एक विवाहित लड़की ने कहा। सामने के दरवाजे पर से दूसरी अधेड़ औरत ने कहा, अब देखो रघुनंदन के बाप का क्या होता है। दो महीनों तक तुर्किन के हाथ का पानी पीकर उससे चौका बर्तन कराकर उसने अपना धर्म खो दिया। हमारे ये तो कह रहे थे कि अब उनके घर से कोई नाता ना रखा जाएगा। नाता कैसे रखा जा सकता है? पहली बूढ़ी ने कहा, धर्म तो कच्चा सूत होता है, जरा सा इधर उधर हुआ और टूटा। फिर हमारा हिंदू धर्म, राम राम राम, जिसको छूना मना है, सुबह जिसका मुँह देखना पाप है, उनके हाथ से देवनंदन ने जल ग्रहण किया। डूब गया, देवनंदन का खानदान डूब गया। अब उससे खान पान का नाता रख कौन अपना लोक पर लोक बिगाड़ेगा, कहो भला। विवाहिता लड़की बोली, ये बात शहर भर में फैल गई होगी। दो चार आदमी जानते होते तो छिपाते भी। सुबह उस तुर्किन का आदमी चोटी पकड़कर धौं धौं पीटता हुआ उसे ले जा रहा था। सबने देखा, सब जान गए थे। बस, दूसरे दिन मोहल्ले के मुखिया ने देवनंदन को बुलाकर कहा, देखो भाई, अब तुम अपने लिए किसी दूसरे कुएँ से पानी मंगाया करो। क्यों? तुम अब हिंदू नहीं, मुसलमान हो। दो महीने तक मुसलमान से पानी भराने और चौका बर्तन कराने के बाद भी क्या तुम्हारा हिंदू रहना संभव है? मैंने कुछ जानबूझकर तो मुसलमान के हाथ से पानी नहीं पिया। उसने मुझे धोखा दिया, इसमें मेरा क्या अपराध है? भैया मेरे, हम हिंदू हैं। कोई जानबूझकर गौ हत्या करने के लिए गाय के गले में रस्सा नहीं बांधता। फिर भी बंधी हुई गाय के मरने पर बांधने वाले को हत्या लगती है, प्रायश्चित करना पड़ता है। ये ठीक है, उसके जाने के बाद मैंने तमाम मकान को साफ़ कराया, लिपाया पुताया है, मिट्टी के बर्तन बदलवा दिए हैं और धातु के बर्तन को आग से शुद्ध कर लिया है। इस पर भी जो कुछ प्रायश्चित कराना हो, करा लो, मैं कहीं भागा तो नहीं जा रहा। प्रायश्चित चर्चा चलने पर व्यवस्था के लिए पुरोहित और पंडितों की पुकार हुई। बस, ब्राह्मणों ने चारों वेद, छह शास्त्र, छत्तीसों स्मृति और अठारहों पुराण का मत लेकर ये व्यवस्था कर दी कि अब देवनंदन पूरे मलेच्छ हो गए। ये किसी तरह भी हिंदू वापस नहीं हो सकते।
उधर देवनंदन की दुर्दशा का हाल सुनकर मुसलमानों ने बड़ी प्रसन्नता से अपनी छाती खोल दी। कस्बे के सभी प्रतिष्ठित और अप्रतिष्ठित मुसलमानों ने देवनंदन को अपनी ओर बड़े प्रेम से और बड़े आदर से खींचा। चले आओ, हम जात पात नहीं, केवल हक को मानते हैं। इस्लाम में मोहब्बत भरी हुई है, खुदा गरीब परवर है। हिंदुओं की ठोकर खाने से अच्छा है कि हमारी पलकों पर बैठो, मुसलमान हो जाओ। लाचार, समाज से अपमानित, परित्यक्त, पतित देवनंदन सपरिवार अल्लाह मियां की शरण में चले। वो और करते ही क्या? मनुष्य स्वभाव से ही समाज चाहता है, सहानुभूति चाहता है, प्रेम चाहता है। हिंदू समाज ने इन सब दरवाजों को देवनंदन के लिए बंद कर दिया। इतना हो जाने पर उनके लिए मुसलमान होने के सिवा दूसरा कोई पथ नहीं था। देवनंदन उल्फत अली बन गए और उनका पुत्र रघुनंदन इनायत अली। देवनंदन की छाती पर समाज ने ऐसा क्रूर धक्का मारा कि धर्म परिवर्तन के नौ महीने बाद ही वो इस दुनिया से कूच कर गए। जिन दिनों की घटना ऊपर लिखी गई है, उन्हें भूत के गर्भ में गए सात वर्ष हो गए। तब से हमारे कस्बे की हालत अब बहुत कुछ बदल सी गई है। पहले हमारे यहाँ सामाजिक या राजनीतिक जीवन बिल्कुल नहीं था। सभी पेट के धंधे की धुन में व्यस्त थे। उन दिनों हमारी दस हज़ार की बस्ती में क्लब या सोसाइटी के नाते तहसील का अहाता मात्र था, जहाँ नित्य सायकाल नगर के दस पाँच चापलूस धनी तहसीलदार हैं हैं करने के लिए या टेनिस खेलने के लिए एकत्र हुआ करते थे। आर्य समाज का बदनाम नाम तो घर घर था, मगर सच्चा आर्य समाजी एक भी न था। एक सज्जन आगरे के आर्य मित्र के ग्राहक थे। वो स्वामी दयानंद का नाम लेकर कभी कभी युवकों के विनोद के साधन बना करते थे। वो बनते तो थे आर्य समाजी, मगर बिल्कुल मौखिक। हमें ठीक याद है, वो पुराने समाज की सभी प्रथा या कुप्रथाओं को मानते थे। एक बार उनकी स्त्री ने उनसे सत्यनारायण की कथा सुनने का आग्रह किया और उन्होंने अस्वीकार कर दिया। बस इसी बात पर आर्य समाजी पति के मुख पर सनातनी चंडी झाड़ू फेरने, कालिख लगाने और चूना करने को तैयार हो गई। तीन दिनों तक मोहल्ले वालों की नींद हराम हो गई। विवश होकर महाशय जी को स्त्री के आगे झुकना पड़ा। मगर अब अब कस्बे का वातावरण बिल्कुल परिवर्तित हो गया। गत असहयोग सहयोग आंदोलन के प्रसाद से हमारा कस्बा भी बहुत कुछ जीवित हो उठा। अब हमारे यहाँ बाकायदा आर्य समाज भवन है और हैं उनके मंत्री तथा सभापति। एक पुस्तकालय भी है, उसके सभी मंत्री सभापति हैं। हिंदी के अनेक पत्र, अंग्रेज़ी के दो तीन दैनिक आते हैं। सैकड़ों बालक, युवक और वृद्ध अखबारी जीव बन गए हैं। ऐसे अखबारी जीवियों की संख्या प्रतिदिन बढ़ती जा रही है।
उस दिन आर्य समाज के मंत्री पंडित वासुदेव शर्मा समाज भवन में ही बैठे कोई उर्दू अखबार पढ़ रहे थे। भवन के बाहर बरामदे में दो पंजाबी महाशय पायजामा और कमीज पहने साय संध्या कर रहे थे। उसी समय एक दुबला पतला लंबा सा पुरुष भवन में आया। उसकी आहट पाकर शर्मा जी ने चश्मे लगी आँखों से उसकी ओर देखा और पहचान गए। कहो मियाँ इनायत अली, आज इधर कैसे? जी आप ही की सेवा में कुछ निवेदन करने आया हूँ। शर्मा जी ने चश्मा उतार लिया। उसे कुर्ते के कोने से साफ़ करने के बाद पुनः नाक पर चढ़ाते चढ़ाते बोले, भाई इनायत, बड़ी शुद्ध हिंदी बोलते हो? जी हाँ शर्मा जी, मैं बहुत शुद्ध हिंदी बोल सकता हूँ। इसका कारण यही है कि मेरी नसों में बहुत शुद्ध हिंदू रक्त बह रहा है। समाज ने ज़बरदस्ती मेरे पिता को मुसलमान होने के लिए विवश किया। नहीं तो आज मैं उतना ही हिंदू होता जितने कि आप या कोई दूसरा हिंदुत्व का अभिमानी। खैर, मुझे आपसे कुछ कहना है। कहिए, क्या आज्ञा है? मैं पुनः हिंदू होना चाहता हूँ। हिंदू होना? आश्चर्य से मुख विस्फारित कर शर्मा जी ने पूछा। जी हाँ, अब मुसलमान रहने में लोक परलोक दोनों का नाश दिखाई पड़ता है। इसलिए नहीं कि उस धर्म में कोई विशेषता नहीं, बल्कि इसलिए कि मेरा और मेरे परिवार का हृदय मुसलमान धर्म के योग्य नहीं। अनंत काल का हिंदू हृदय, हिंदू सभ्यता का पक्षपाती, शांत हृदय, मुसलमानी रीति, नीति और सभ्यता का उपयोग करने में बिल्कुल अयोग्य साबित हुआ। मेरी स्त्री नित्य प्रातः काल खुदा खुदा नहीं राम राम जपती है। मैं मुसलमान रहकर क्या करूँगा? मेरी माता गंगा स्नान और बद्रिकाश्रम यात्रा के लिए तड़पा करती हैं। मेरा हृदय न तो उन्हें मक्का मदीना का भक्त बनाने की धृष्टता कर सकता है और न वो ये बन सकती हैं। मैं मुसलमान रहकर क्या करूँगा? मैं स्वयं मस्जिद में जाकर हृदय के मालिक को याद नहीं कर सकता। मेरा हिंदू हृदय मस्जिद के द्वार पर पहुँचते ही एक विचित्र स्पंदन करने लगता है। उस स्पंदन का अर्थ खुदा और मस्जिद वालों के प्रति अनुराग नहीं हो सकता, घृणा भी नहीं हो सकती। वो स्पंदन घृणा और अनुराग के मध्य का निवासी है। इन्हीं सब कारणों से बहुत सोच समझकर अब मैंने शुद्ध होकर हिंदू होने का निश्चय किया है। पंजाबी महाशय भी संध्या समाप्त कर ओम ओम करते हुए भीतर आ गए। शर्मा जी ने इनायत अली उर्फ़ रघुनंदन का परिचय देते हुए उनके प्रस्ताव पर दोनों महाशयों की सम्मति मांगी। धन्य हो महाशय जी, एक महाशय बोले, ऋषि दयानंद की कृपा होगी तो हमारे वो सभी बिछड़े भाई एक न एक दिन फिर अपने आर्य धर्म में चले आएँगे। इन्हें ज़रूर शुद्ध कीजिए। हिंदू मुस्लिम वैमनस्य का बाज़ार गर्म होने से एक महीना पूर्व एक विचित्र पुरुष हमारे कस्बे में आए। उनकी अवस्था पचास वर्षों से अधिक जान पड़ती थी। वो वस्त्र के नाम पर केवल लंगोटी धारण किया करते थे। वही उनकी सारी गृहस्थी और संपत्ति थी। उनका मुख तो रौबीला नहीं था, पर उस पर विचित्र आकर्षण दिखाई देता था। दाढ़ी फुट भर लंबी थी, सर के बाल भी बड़े बड़े थे। उनमें एक ऐसा चमत्कार था जिससे कस्बे के छोटे छोटे लड़के उन पर जान दिया करते थे। हाँ, उनका नाम बताना तो भूल ही गया। वो अपने आप को खुदाराम कहते थे।
खुदाराम गली में आए हैं। ये सुनते ही लड़कों की मंडली जान छोड़कर उनकी ओर झपट पड़ती। खुदाराम पैसे दो, खुदाराम पैसे दो। इन आवाजों से गली गूंज उठती। पहले तो खुदाराम दो चार बार लड़कों को मुंह बिगाड़ बिगाड़ कर डराने की कोशिश करते, फिर दो तीन बच्चों को पीठ पर चढ़ाकर, बगल में दबाकर या कंधों में उठाकर भाग खड़े होते। भागो भागो, हो हो हो, लेना जी, आदि कहते हुए अन्य लड़के खुदाराम को रगेद लेते। अंत में लाचार होकर वो खड़े हो जाते, बच्चों को पीठ या कंधे के नीचे उतारते और पूछने लगते, क्या चाहिए बंदरों? पैसे खुदाराम, पैसे। खुदाराम बड़ी जोर से हंसते हंसते खाली मुट्ठी को बंद करके इधर उधर हाथ चलाने लगता। चारों ओर झन्न झन्न की आवाज गूंज उठती। लड़के प्रसन्न होकर पैसे लूटने लगते और खुदाराम नौ दो ग्यारह हो जाते। खुदाराम को सबसे अधिक इन्हीं लड़कों ने मशहूर किया था। इसके बाद एक और घटना हुई, जिससे उनकी शोहरत चौगुनी बढ़ गई। किसी गरीब चमार के पांच वर्ष के पुत्र को हैजा हो गया। उसके पास वैद्य, हकीम या डॉक्टर बाबू के लिए पैसे नहीं थे। कई जगह जाने पर भी किसी भी ने उस अभागे की कोई सुध न ली। बेचारा लड़का उपचार के अभाव में मरने लगा। उसी समय उधर से खुदाराम लड़कों की मंडली के साथ गुजरे। चमार की स्त्री को दरवाजे पर बैठकर रोते देखकर वो उसके सामने जाकर खड़े हो गए और पूछने लगे, क्यों रो रही है? स्त्री ने उत्तर तो कुछ न दिया, पर हाँ, स्वर को पंचम से निषाद कर दिया। क्यों रोती है? बोलती क्यों नहीं? तुझे भी पैसे चाहिए? पैसे नहीं, स्त्री ने इस बार हिचकते हिचकते उत्तर दिया। दवा चाहिए, मेरा लाल हैजे से मर रहा है। तेरे बच्चे को हैजा हो गया है? पगली कहीं की, इतना खाना क्यों खिला दिया? मुझे तो कभी कुछ नहीं खिलाती। कुछ खिला, तेरा बच्चा अभी चंगा हो जाए। बाबा मेरे घर में तुम्हारे लायक है ही क्या? कहो तो चने खिलाऊं? लाला, जो कुछ भी हो, दौड़ कर ले आ, तेरा बच्चा अभी अच्छा हो जाएगा। स्त्री दौड़ी दौड़ी अपने मकान में गई। एक छोटी सी पोटली में पाव डेढ़ पाव के करीब भुने चने ले आई। खुदाराम ने पोटली लेकर बालक मंडली को चने दान प्रारंभ किया। देखते ही देखते पोटली साफ हो गई। अब केवल चार पांच चने बचे रहे। स्त्री के हाथ में देते हुए उन्होंने कहा, इन चनों को पीस कर बच्चे को पिला दे, ये उसका हिस्सा है, ले जा। दूसरे दिन उस चमारिन ने कस्बे भर में ये बात मशहूर कर दी कि खुदाराम पागल नहीं, होशियार हैं, मामूली आदमी नहीं, फकीर हैं, देवता हैं। फिर तो बस हिंदू और मुसलमान दोनों जाति के लोगों ने, विशेषतः स्त्रियों ने खुदाराम को न जाने क्या क्या बना डाला। कितनों के बच्चे उनकी ऊट पटांग औषधियों से अच्छे हो गए, कितनों को खुदाराम की कृपा से नौकरी मिल गई, कितने मुकदमे जीत गए और कस्बा का कस्बा उन्हें पूछने लगा। मगर खुदाराम ज्यों के त्यों रहे।
उनका दिन रात का चारों ओर लड़कों की मंडली के साथ घूमना कभी न रुका। अच्छे से अच्छे धनी भी उन्हें कपड़े न पहना सके। किसी के आग्रह करने पर वो कपड़े, धोती, कुर्ता, टोपी पहन तो लेते, मगर उसके घर से आगे बढ़ते ही टोपी किसी लड़के के सर पर होती, धोती किसी गरीब के झोंपड़े पर और कुर्ता किसी भिखमंगे के तन पर। किसी किसी दिन तो दो दो बजे तक रात को गली में खुदाराम की कंठ ध्वनि सुनाई पड़ती। तू है मेरा खुदा, मैं हूँ तेरा खुदा। तू खुदा, मैं खुदा, फिर जुदाई कहाँ? सात आदमी आपस में बात करते हुए समाज भवन की ओर जा रहे थे। उनमें से एक तो समाज के मंत्री महाशय थे, दो हमारे परिचित पंजाबी और चार बाहर से आए हुए दूसरे आर्य समाजी। बातें इस प्रकार हो रही थीं। मुसलमान लोग भरसक इनायत अली को हिंदू न होने देंगे। यूँ न होने देंगे? अजी अब वो जमाना लद गया, यहाँ के सभी हिंदू हमारे साथ हैं। देखिए लड़ाई हो जाने का भय है। अगर इस बात को लेकर कोई लड़े तो लड़े, बेवकूफ़ी का भार लड़ाई छोड़ने वाले पर होगा। अच्छा हम लोग इनायत के परिवार को केवल शुद्ध करें, वेद भगवान की सवारी निकालने से क्या लाभ? एक साथ कह उठे, वाह, वेद भगवान की सवारी क्यों न निकालें? हम अपने बिछुड़े भाई को पाएँगे, ऐसे मौके पर आनंद मंगल मनाने से क्यों डर? सवारी पर पहले महाशय ने कहा, मुसलमानों ने आक्रमण करने का निश्चय कर लिया है, मैं ये सच्ची खबर सुन रहा हूँ। देखो भाई, इस तरह दबने से काम न चलेगा। हम किसी के धार्मिक कृत्यों में बाधा नहीं देते तो कोई हमारे पथ में रोड़े क्यों डालेगा भला? सोचो, और फिर अगर उन्होंने छेड़ा तो देखी जाएगी, भय के नाम पर धर्म नहीं छोड़ा जाएगा। इसी समय बगल की एक गली से लंगोटी लगाए खुदाराम निकले। वो वही गुनगुना रहे थे, तू है मेरा खुदा, मैं हूँ तेरा खुदा, तू खुदा, मैं खुदा, फिर जुदाई कहाँ? मंत्री महाशय ने पुकारा, खुदाराम, चुप रहो। खुदाराम ने कहा, मैं कोई युक्ति सोच रहा हूँ। कैसी युक्ति सोच रहे हो खुदाराम, हमें भी तो बताओ। सोच रहा हूँ कि क्या उपाय करूँ कि खुदा खुदा में लड़ाई न हो। तुम लोग लड़ोगे? नहीं, लड़ने का विचार नहीं है, पर सवारी ज़रूर निकलेगी। खाना नहीं खाऊँगा, पर मुँह में कौर ज़रूर डालूँगा। हा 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 हा, यही मतलब है ना? लाचारी है खुदाराम। तो धर्म के नाम पर क्या खून की नदी बहेगी? हा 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 हा, तुम लोग इंसान क्यों हुए? तुम्हें तो भालू होना चाहिए था, शेर होना चाहिए था, भेड़िया होना चाहिए था। वैसी अवस्था में तुम्हारी रक्त पिपासा मज़े से शांत होती। धर्म के नाम पर लड़ने वाले इंसान क्यों होते हैं? अपरिचित आगंतुक आर्यों ने शर्मा जी से पूछा।
क्या ये पागल है? हाँ हाँ खुदाराम ने कहा। कुरान नहीं पढ़ा है, इसलिए पागल है। सत्यार्थ प्रकाश नहीं देखा, इसलिए पागल है। धर्म के नाम पर खूंरेजी नहीं पसंद करता, इसलिए पागल है। खद्दर का कुर्ता पहनता है, इसलिए पागल है। लेक्चर नहीं दे सकता, इसलिए खुदाराम ज़रूर पागल है। खुदाराम पागल है। मुसलमान कहते हैं, तू पागल है, इस बीच में न पड़। हिंदू भी यही बात कहते हैं, बीच में न पड़, तू पागल है। अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात है। लड़ो लड़ो, अगर होशियारी का नाम लड़ना है तो लड़ो। तू भी इंसान है, मैं भी इंसान हूँ। अगर सलामत है हम तो खुदाई कहाँ? तू है मेरा खुदा, मैं हूँ तेरा खुदा। तू खुदा, मैं खुदा, फिर जुदाई कहाँ? खुदाराम नाचना, कूदता, हो हो करता अपने रस्ते लगा। कस्बे के हज़ारों हिंदू मर्द समाज मंदिर की ओर वेद भगवान के जुलूस में शामिल होने के लिए चले गए। मुसलमान पुरुष भी पुराने पीर की मस्जिद में जुलूस में बाधा डालने के लिए सशस्त्र एकत्र होकर गए। हिंदू और मुसलमान दोनों घरों पर या तो बूढ़े और बच्चे थे या स्त्रियाँ। घर घर का दरवाज़ा भीतर से बंद था। एक मुसलमान के दरवाजे पर किसी ने आवाज़ दी, माँ, कौन है? जरा बाहर आओ, मैं हूँ खुदाराम। दरवाज़ा खोलकर बूढ़ी बाहर निकली, क्या है खुदाराम, खाना चाहिए? नहीं माँ, आज एक भीख मांगने आया हूँ। देगी ना? क्या है फकीर, तुम्हें क्या कमी है? मांगो, तुमने मेरी बेटी की जान बचाई है, हम हमेशा तुम्हारे गुलाम रहेंगे। मांगो, क्या लोगे? पहले कसम खा कि देगी। देगी ना? कसम कसम पाक परवरदिगार की खुदाराम, तुम्हारी चीज़ अगर मेरे इम्कान में होगी तो ज़रूर दूँगी। तो चलो मेरे साथ, हम लोग हिंदू मुसलमान का झगड़ा रोकें। बच्चों को भी ले लो। मैं मोहल्ले भर की, कस्बे भर की औरतों, बच्चों की पलटन लेकर दोनों जातियों के पुरुषों पर आक्रमण करूँगा। उन्हें खुदा या धर्म के नाम पर लड़ने से रोकूँगा। मुसलमान जननी अवाक सी खड़ी रह गई। खुदाराम क्या कहता है? चुप क्यों हो गई माँ? तूने मुझे भीख देने की कसम खाई है। मैं तेरे हित की बात कहता हूँ। इस रक्तपात में पुरुषों के नहीं, स्त्रियों के कलेजे का खून बहाया जाता है। स्त्रियाँ विधवा होती हैं, माताएँ अपने बच्चे खोती हैं, बहनें अपमानित होती हैं। पुरुषों की ये जाति तुम ही लोगों के रोके से रुकेगी माँ। चलो, उन पत्थरों के आगे रो और उन्हें लड़ने से रोको। उन्हें बताओ कि तुम्हारे शरीर तुम्हारे माताओं की धरोहर हैं। उनकी इच्छा के विरुद्ध उनका नाश करने वाले तुम कौन होते हो? देर न करो माता, नहीं तो सब कुछ चौपट हो जाएगा। एक ओर उत्तेजित मुसलमान खुदा के नाम पर ईंट और डंडे चलाने पर उतारू थे और दूसरी ओर हिंदू वेद भगवान का जुलूस शुद्ध इनायत अली उर्फ़ रघुनंदन प्रसाद के परिवार के साथ हज़ारों हिंदुओं के साथ मस्जिद के पास डटा था। युद्ध छिड़ने ही वाला था कि गंगा की कलकल धारा की तरह हज़ारों स्त्रियों की कंठ ध्वनि मुसलमान दल के पीछे सुनाई पड़ी। पहले खुदाराम गाते और उसके बाद स्त्रियाँ उसी पद को दोहराती थीं।
तू है मेरा खुदा, मैं हूं तेरा खुदा, तू खुदा, मैं खुदा, फिर जुदाई कहाँ। छोटे छोटे बच्चों के कंठ की उस कोमलता के आगे, माताओं के कंठ की करुण धारा के आगे, उत्तेजित युवकों के हृदय की राक्षसता मुग्ध होकर, पुलकित होकर और नतमस्तक होकर खड़ी हो गई। मुसलमान दल ने स्त्रियों के इस जुलूस के लिए चुपचाप रास्ता दे दिया। हिंदू दल वाले आंखें फाड़ फाड़ कर खुदा राम और उसकी स्वर्गीय सेना को देखने लगे। उस सेना में हरेक हिंदू और प्रत्येक मुसलमान के घर की माताएं, बहनें, बेटे और बेटियां थे। तुम लोग यहाँ क्यों आई? मुसलमानों ने भी पूछा। तुम लोग यहाँ क्यों आई? हिंदुओं ने भी प्रतिध्वनि की और मुसलमानों के प्रश्न को दोहराया। एक मुसलमान बूढ़ी आगे आई, बोली, हम आई हैं तुम्हें मरने से बचाने के लिए। तुम हमारे बेटे, वो बेटे जिन्हें हमने रात रात भर जाग कर, भूखों रहकर, दुआएं मांग कर, अपनी आंखों को खुश करने के लिए, दिल को शांत रखने के लिए इतना बड़ा किया है। तुम्हारे लिए हम खुदा की इबादत करती हैं, तुम ही हमारे खुदा हो। ये क्या हो रहा है? धर्म के नाम पर खून बहाने की क्या जरूरत है? तुम्हें ये शरारत किस शैतान ने सिखाई है बच्चों? तुम्हारी माएं तुम्हें खोकर अंधी हो जाएंगी, उनकी जिंदगी खराब हो जाएगी, बहिश्त पाने पर भी तुम्हें चैन न मिल सकेगा। लड़ो मत, खून से पाजी शैतान भले ही खुश हो जाए, पर खुदा, खुदा कभी खुश नहीं हो सकता। खुदा अगर खून पसंद करता तो हमारे वुजू करने के लिए पानी न बनाकर खून बनाता। गंगा खूनी गंगा होती, समंदर खून का समंदर होता। खून के फेर में न पड़ो मेरे कलेजे, खुदा खून को पसंद नहीं करता। वेद के पगलों, खुदाराम ने हिंदुओं को ललकारा, चलो ले जाओ अपना जुलूस, माताएं तुम्हें रास्ता देती हैं। मुसलमानों के हाथ के शस्त्र नीचे झुक गए। बाजा बजाने वाला बाजा बजाना भूल गए। माताओं ने रास्ता बनाया और वेद भगवान की सवारी हजारों मंत्र मुग्ध हिंदुओं के साथ निकल गई। सावन के बादल की तरह मधुर ध्वनि से खुदाराम पुनः गरजे। माता वसुंधरा की तरह माताओं के हृदय से पुनः प्रतिध्वनि हुई। तूने मंदिर बनाया, तू भगवान है। मैंने मस्जिद उठाई, मैं रहमान हूँ। तू भी भगवान है, मैं भी भगवान हूँ। तू खुदा, मैं खुदा, फिर जुदाई कहाँ। इस पवित्र जुलूस के नेता थे खुदाराम। उनके पीछे हिंदू मुसलमान बच्चे, बच्चों के पीछे दोनों जाति की माताएं, सबके पीछे मुसलमान पुरुष जुलूस के सशस्त्र रक्षकों की तरह चल रहे थे। प्रकृति पुलकित कलेवरा थी, तारिकाएं खिलखिला रही थीं, चंद्रमा हंस रहा था। वो दृश्य पृथ्वी का स्वर्ग था।